Bigg Boss 13 की ऐसी जोड़ी जिसका 70 परसेंट फैंडम था, लेकिन वो कभी उनके काम ना आ सका। क्या ऐसी जोड़ी का हो चुका है breakup? क्या है इसके पीछे की सच्चाई? क्योंकि हर तरफ यही शोर मचा हुआ है। पूरी बात बताएंगे आपको अपनी इस video में, तो आप video को एंड तक ज़रूर देखिए, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए। एक ऐसी जोड़ी, जोड़ी कहेंगे या इसे गेम के लिए बनाई गई जोड़ी कहेंगे, कुछ समझ ही नहीं आता। इनके रिश्ते का कुछ नहीं कह सकते। paras mahira, जिन्होंने हमेशा हमारे sidnaaz के बीच आग लगाने की कोशिश की। यहाँ पर मैं कुछ sidnaaz के पिक्चर्स इसीलिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग इनके पिक्चर्स को टॉलरेट नहीं कर सकते। पूरी video में बात भले ही इन पर हो, लेकिन मुझे sidnaaz के ही पिक्चर्स को लगाना होगा, क्योंकि लोग हाथ जोड़ जोड़ के विनती करते हैं कि भाई हमें इनके पिक्चर्स को ज़्यादा टॉलरेट नहीं करना है, paras mahira को जितना कम दिखाया जाए उतना ही बेटर है। लेकिन अभी खबर ही कुछ ऐसी आ गई है कि इन पर बात करनी ही होगी। भाई इनका breakup हो चुका है। आपने भी इस खबर को सुन ही लिया होगा, क्योंकि अब तक तो भाई ये 70% फैंडम के सहारे जी रहे थे, लेकिन ये 70% फैंडम कभी नजर ही नहीं आया, कभी इनके काम ही ना आया, ना तो वोटिंग के सिलसिले में ना ही प्रोजेक्ट के सिलसिले में। जी हाँ गाइस, ये जोड़ी प्रोजेक्ट्स के लिए ही तो बनाई गई थी, गेम में आगे बढ़ने के लिए ही तो बनाई गई थी। paras का तो गेम प्लान था ना किसी लड़की के साथ रिश्ता बनाना, क्योंकि वो गेम में आगे बढ़ना चाहता था, और लड़की के साथ भी यही मजबूरी थी कि वो किसी का कंधा पकड़ के ही आगे बढ़ सकती थी। तो दोनों ने एक दूसरे की मजबूरियों को लेकर अपनी जोड़ी बना ली और वो समझ रहे थे कि इस जोड़ी के चलते हमें बहुत सारे प्रोजेक्ट मिल जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, क्योंकि सच और झूठ का फर्क लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। भले ही इन्होंने सारे टैग sidnaaz को दे दिए हों, भले ही इन्होंने सारे के सारे अपनी गंदगी shehnaaz पर निकालने की कोशिश की हो, लेकिन सच और झूठ बाहर बैठी ऑडियंस को नजर आ रहा था। कौन फेक है, कौन जेलस है, ये सारे टैग खुद इनके थे जो ये दूसरों को देते फिर रहे थे। तो भाई इन्हें कर्मा तो मिलना ही था। बाहर आए तो इन्हें कोई प्रोजेक्ट नहीं मिले भाई, 2 3 4 गाने मिले, वो भी हिट साबित नहीं हुए, क्योंकि 70% फैंडम कहीं काम ही नहीं आया और अब इनके breakup की खबरें आ चुकी है। तो गाइस, कई बड़े मीडिया पोर्टल्स ने इस खबर को सच बता दिया है, इनफैक्ट मोहर लगा दी है इस खबर पर कि paras mahira का हो चुका है breakup. और वैसे भी झूठ की बुनियाद पर टिका रिश्ता कितना ही आगे बढ़ता। बहुत टाइम से दोनों एक दूसरे को ढोने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो चीजें अब I think खत्म हो चुकी है और दोनों ने ही एक दूसरे की बहुत सारी पोस्ट को डिलीट कर दिया है। और खबर ये भी आ रही है कि दोनों ने एक दूसरे को अनफॉलो भी किया है। अब देखते हैं गाइस आगे क्या-क्या चीज़ें होती है। वैसे सदमा तो शायद लगा ही होगा 70% फैंडम को, लेकिन अब किया ही क्या जा सकता है। सर से लेकर पाँव तक ये लोग फेक थे, झूठ थे, तो ये चीज़ें तो सामने आनी ही थी। बाकी आपका क्या है इस पर कहना, comment में आकर हमें ज़रूर बताइए। video को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thanks for watching guys.